नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या है इस्लामिक सहयोग संगठन यानी कि Organisation of Islamic Cooperation Cooperation मतलब कि इसकी शॉर्ट फॉर्म आपने सुनी होगी OIC। अभी फ़िलहाल ये न्यूज़ में क्यों है? रीज़न ये है कि जैसे भारत के अंदर दो भारतीय यानी कि Nupur Sharma और नवीन कुमार जिंदल, जिन्होंने पैगंबर मोहम्मद या फिर कहूँ कि इस्लाम के ऊपर टिप्पणी, कंट्रोवर्शियल टिप्पणी करती, जिसके चलते OIC ने अपनी आपत्ति दर्ज कराई, आलोचना की इन टिप्पणियों की। और यहाँ पर OIC के द्वारा कहा गया या फिर कहें कि जो अरब कंट्रीज है उनके द्वारा कहा गया कि भारत जो है वो पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आके एक तरीके से माफ़ी मांगे। और इसके लिए जो BJP है उन्होंने तुरंत एक्शन लिया और एक्शन लेते हुए जो नवीन कुमार जिंदल है और जो Nupur Sharma है उनको पार्टी से बाहर कर दिया। और हमारे जो विदेश मंत्रालय ने OIC की इस टिप्पणियों को खारिज करते हुए कहा है कि देखिए, जो ये दो नागरिकों की आपने बात की है, ये उनकी राय है, ये उनके विचार हैं, इसमें भारत सरकार के विचारों को नहीं दर्शाते हैं। और इससे पहले OIC ने काफ़ी ज़्यादा कम्युनल, एक तरीके से हम कहेंगे कि एक सांप्रदायिक सोच रखती है ये OIC, क्योंकि जैसे कर्नाटक के अंदर हिजाब विवाद हुआ था, हिजाब विवाद के अंदर आपको पता है कि कर्नाटक में कुछ लड़कियां जो हैं वो हिजाब पहन के स्कूल के अंदर एंट्री कर रही थी, लेकिन स्कूल वालों ने कहा कि भैया आपको हम एंट्री नहीं देंगे, आप स्कूल ड्रेस के अंदर आइए, जिसके चलते इन लड़कियों ने काफ़ी ज़्यादा प्रदर्शन किया और ये मामला जो है वो काफ़ी ज़्यादा तूल पकड़ा। काफ़ी ज़्यादा जो कम, जो कंट्रीज़ हैं, जो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, उन्होंने भारत के खिलाफ बोलना शुरू किया। उन्होंने कहा कि भैया आप कैसे मना कर सकते हो, हर एक को अपने धर्म के मानने की स्वतंत्रता है। वो अलग बात है कि यहाँ पर अगर कोई हिंदू जो है, हिंदू कम्युनिटी का जो अगर अपने धर्म को मानता है, जैसे कि पाकिस्तान, अगर वहाँ पर हिंदू कम्युनिटी जो है जैसे उनकी बुरी हालत की गई है, वहाँ पर इनकी आवाज़ नहीं निकलेगी। आज आपको इस OIC का एक दोगलापन भी पता चलेगा कि कैसे ये दोगलेपन के ऊपर बाहर आ रहे हैं। अभी टेंशन ना ले, इसी वीडियो के अंदर इन सब बातों को हम कवर करेंगे। और मैंने आपको ये बताना भूल गया कि पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। खैर मुद्दे पर आते हैं। देखिए, इन लड़कियों ने जैसे ही अपना ये मामला बताया कि हमें एंट्री नहीं दी, ये काफ़ी ज़्यादा तूल पकड़ा, ट्विटर पे काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग रहा। तो यहाँ पर OIC कहाँ रहता अब पीछे कि भैया क्योंकि इस्लाम की बात आ गई थी और ऑब्वियसली OIC का जो ये गठन है वो इस्लाम को ही बचाने के लिए ही हुआ था। अभी आपको पता चलेगा कि 1969 के अंदर जो इसका गठन हुआ था, रीज़न क्या था गठन करने के पीछे। तो यहाँ पर इन्होंने एक अपनी सांप्रदायिक सोच भी रखी थी, तो काफ़ी ज़्यादा खराब थी और इसको भारत सरकार ने मतलब कि आलोचना भी की थी कि कितनी ज़्यादा आपने communal mind माइंड सेट है आपका, और इसकी आलोचना भी की गई थी भारत सरकार के द्वारा। OIC क्या है? देखिए, OIC जो है वो Organisation of Islamic Cooperation है।
और इसकी स्थापना जो है वो 1969 के अंदर हुई थी। 1969 के अंदर क्यों हुई थी? देखिए 1969 के अंदर एक 28 साल के 28 साल के ऑस्ट्रेलियन ने क्या किया था, अल अक्सा मस्जिद के ऊपर बम गिरा दिया था या बम की आगजनी कर दी थी, जिसके चलते इस OIC की स्थापना की गई थी। इसमें अभी फिलहाल जो है 57 मेंबर हैं और फाउंडिंग मेंबर इसके हैं 30। 1972 में इसका चार्टर एडॉप्ट किया गया था। चार्टर बोले तो नियम, कि भाई ये किस सिद्धांत पे चलेगा, क्या इसके नियम होंगे, किन चीज़ों को पालन करेगा, इसके उद्देश्य क्या होंगे यानी ऑब्जेक्टिव क्या होंगे, ये तमाम बातें इस चार्टर में लिखी होती हैं। और इसको सबसे पहले 1972 के अंदर इसको अडॉप्ट किया गया था। धीरे धीरे जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ा, इस चार्टर के अंदर कुछ संशोधन किए गए, उनको अपनाया गया। और जो इसकी की बॉडीज हैं, की बॉडीज बोले तो मेन बॉडीज हैं, जो OIC की सबसे पावरफुल बॉडी है, सबसे नंबर वन पे आती है काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर, सबसे पावरफुल बॉडी यही है। फिर जनरल सेक्रेटरीट है, इस्लामिक समिट है, अल क्वाड कमेटी है, ये होगी इसकी जो मेन बॉडीज आती हैं। अब जैसे मैंने कहा कि इस संगठन की जो शुरुआत है या फिर इसकी स्थापना जो है वो मुस्लिम जगत के सामूहिकता को प्रतिनिधित्व करने के लिए की गई थी कि भैया हम पूरी मुस्लिम जो कम्युनिटी है उनकी आवाज़ के तौर पर बाहर आएंगे। और इसकी स्थापना 1969 के अंदर मोरक्को के रबात में हुए एक ऐतिहासिक शिखर सम्मेलन के दौरान किया गया था, क्योंकि 1969 के अंदर एक 28 वर्षीय ऑस्ट्रेलियाई द्वारा यरूशलेम के अल अक्सा मस्जिद में आगजनी की घटना के बाद इन्होंने कहा था कि हम इस्लामिक मूल्यों को सुरक्षा प्रदान करना चाहते हैं, इसलिए हम OIC की स्थापना कर रहे हैं। इसके अंदर 57 कंट्रीज हैं और भारत इसका जो है हम कह सकते हैं कि कोई मेंबर नहीं है, जबकि भारत में पूरी दुनिया के सेकंड मोस्ट जो है मुस्लिम यहाँ पर रहते हैं। वर्ल्ड के 10% मुस्लिम जो है वो भारत में रहते हैं, लेकिन बावजूद इसके भारत इसका सदस्य नहीं है। क्यों नहीं है, इसके पीछे भी एक रीजन है, वो भी आप लोगों को इस वीडियो में पता चलेगा। खैर, इसके उद्देश्य क्या है, जैसे इसका नाम है Organisation of Islamic Cooperation, तो ऑब्वियसली आपको पता है कि इसके उद्देश्य क्या हो सकते हैं। इस्लाम को ही बचाना, उसको प्रोटेक्ट करना, और जो भी इस्लामिक कंट्रीज हैं उनकी आपस में कोई मतभेद हो गया है तो उसको सुलझाना, और यहाँ पर इस्लाम का संरक्षण, देखिए इस्लाम का संरक्षण, इसकी रक्षा करना, और जो इसकी निंदा कर रहा है उसका विरोध करना, क्योंकि अभी जैसे भारत के अंदर हुआ Nupur Sharma के द्वारा, जैसे Prophet Muhammed और उनकी जो वाइफ, जो छः साल की बच्ची, उनके साथ जो शादी हुई थी, उसको लेकर जो बयान दे दिया गया था, तो यहाँ पर उसकी निंदा की गई है। मुस्लिम जगत में, मुस्लिम समाज में बढ़ते असंतोष को रोकना और यह सुनिश्चित करने के लिए कि काम करना कि सदस्य राज्य संयुक्त राष्ट्र महासभा, मानवाधिकार परिषद और अन्य अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर एकजुट रहेंगे। मतलब कि इन्होंने कहा कि केवल आपको OIC का ही पालन नहीं करना है, आपको यूएन के द्वारा जो चार्टर दिए गए हैं उनका भी पालन करना है। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय जेदा के अंदर, सऊदी अरब में। और संगठन ने कहा है कि यरूशलेम के मुक्त होने के बाद वो परमानेंट तौर पर अपना मुख्यालय जो है पूर्वी यरूशलेम के अंदर स्थानांतरित यानी ट्रांसफॉर्म कर लेगा।
और इसके अलावा ये जो OIC है वो पूर्ण रूप से एक तरीके से जो इजराइल है उसको वॉर क्राइम कहते हैं। वॉर क्राइम कहने का मतलब ये है, वो इजराइल को कहते हैं कि यही सबसे ज़्यादा लड़ाइयाँ करता है, यही लोगों को मारता है, तो इसने वॉर क्राइम का जो एक टैग है वो इसको इजराइल को दे रखा है। अभी आपको याद हो कि जैसे कुछ टाइम पहले अमेरिका के द्वारा रूस को वॉर क्राइम कहा गया था, कि वॉर क्रिमिनल कहा गया था, क्योंकि ये जो है ज़्यादातर यही लड़ाई कर रहे हैं, इन्होंने ही यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उपद्रव मचा रखा है। तो यहाँ पर OIC के अकॉर्डिंग जो है वो ये जो इसराइल है उसको वॉर क्राइम का दर्जा दिया गया है, या फिर कहें कि इसको क्रिमिनल, वॉर क्रिमिनल ही कहा जाता है, क्योंकि आपको पता है कि इसराइल के साथ बनती नहीं है OIC की। रीज़न काफ़ी बार इनके साथ झगड़े हुए हैं इनके, और यहाँ पर जैसे पैलेस्टीन को लेकर, जो इसराइल और पैलेस्टीन को लेकर काफ़ी ज़्यादा विवाद रहता है, तो OIC जो है वो पैलेस्टीन को समर्थित करता है, समर्थन देता है, क्योंकि पैलेस्टीन एक मुस्लिम कंट्री है, ऑब्वियसली वो इसी को समर्थन करेगी और इसराइल का विरोध करेंगी। OIC के चार्टर की बात करें, देखिए इसका चार्टर, संगठन का एक चार्टर पालन करता है, इसके उद्देश्य बताते हैं, उसके सिद्धांत होते हैं, चलेगा कैसे, क्या नियंत्रण होगा इसका, सब बातें उस चार्टर में लिखी होती हैं। 1972 के अंदर इसको अपनाया गया था, लेकिन जैसे जैसे जो देश आगे बढ़े, टाइम आगे बढ़ा, तो इन्होंने अपने चार्टर के अंदर जो है वो संशोधन भी किया था। और अभी वर्तमान चार्टर जो है वो मार्च 2008 में सेनेगल के डकार में अपनाया गया था, यानी संशोधित जो चार्टर था उसको अपनाया गया था। और इसमें निहित सभी सदस्यों को संयुक्त राष्ट्र चार्टर के उद्देश्यों और सिद्धांत के लिए खुद को प्रतिबद्ध करने के साथ साथ इस्लामिक शिक्षाओं और मूल्य से निर्देश, निर्देशित और प्रेरित किया गया था। अब यहाँ पर OIC की प्रणाली, सदस्यता की बात कर लेते हैं। देखिए मुस्लिम बहु जो संयुक्त राष्ट्र के जो सदस्य हैं इस संगठन में शामिल हो सकते हैं, यानी कि जहाँ मुस्लिम मेजोरिटी के अंदर वो इस इसके अंदर शामिल हो सकते हैं। और ऐसे ही नहीं, अगर कोई राष्ट्र OIC में शामिल होना चाहते हैं तो मैंने कहा ना, जो इसकी एक सबसे पावरफुल बॉडी है काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर, वहां पर उसकी सहमति होनी चाहिए। जो इसके मेंबर है, इसके अंदर जितने मेंबर है उनकी सभी की सहमति होनी चाहिए, तभी वो वहां पर एक तरीके से इस OIC में शामिल हो सकता है। और केवल अगर पर्यवेक्षक यानी कि ऑब्जर्वर का एक स्टेटस पाना चाहते हैं तब भी उनको यही प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। खैर भारत ने इसके लिए कहा गया था कि भारत जो है एक तरीके से ऑब्जर्वर के तौर पर इसमें शामिल हो सकता है, लेकिन इन्होंने मानी ही नहीं ये बात। ऑब्वियसली ये बात करते हैं कि हम इस्लाम की बात करेंगे, हम मुस्लिम की सुरक्षा की बात करेंगे, मुस्लिम लोगों की बात करेंगे, लेकिन जहां पर विश्व की सबसे सेकंड पॉपुलेटेड पॉपुलेटेड मुस्लिम आबादी रहती है, उनको ये शामिल ही नहीं करना चाहते एज ए ऑब्जर्वर के तौर पर। खैर हमने मेंबरशिप के लिए तो कहा ही नहीं था, मेंबरशिप का एक हमारा अलग रीजन था कि हम क्यों नहीं आना चाहते, उसकी भी हम बात करेंगे। निर्णय प्रक्रिया की बात कर लेते हैं, ये डिसीजन कैसे लेते हैं। देखिए संगठन में सभी निर्णय लेने के लिए दो तिहाई सदस्यों का तो एक तरीके से इनका कोरम होता है ना कि इतने सदस्य तो मौजूद होने ही चाहिए, तो दो तिहाई सदस्य जो है वो सदस्य देश की उपस्थिति होनी चाहिए और इनकी पूर्ण सहमति होनी चाहिए किसी भी कोई भी निर्णय है उसके ऊपर। और अगर आम सहमति नहीं बन पाती है तो वहां पर एक आ, कहा जाता है कि जितने भी सदस्य मौजूद हैं उनकी दो तिहाई अगर वो खुश हैं इससे डिसीजन से, तो वहां पर वो निर्णय माना जाएगा। विदेश मंत्रालय की परिषद मुख्य निर्णय लेने वाली संस्था, यानी कि जो मैंने आपको कहा ना कि जो टॉप जो एक तरीके से बॉडी है वो है काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर, वो सबसे बड़ी निर्णय लेने वाली बॉडी है। OIC की सामान्य नीतियों को कैसे लागू किया जाए इस पर निर्णय लेने के लिए वार्षिक बैठक होती है। इसका भी जो काम है ये विदेश मंत्रालयों की जो परिषद है यही करती है। यह सामान्य हित के मामलों पर निर्णय, यानी कि जो एक कॉमन इंटरेस्ट है उसके ऊपर निर्णय देने संकल्प लेती है। इनकी प्रगति की यानी कि प्रोग्रेस कैसी हुई है उसकी जांच करती है। उनके यहाँ पर जो प्रोग्राम है, बजट पास करना है, इन सब पे ऊपर विचार किया जाता है, उनकी सलाह मशवरा लिया जाता है। सदस्य राज्यों की समस्या वाले जो विशिष्ट मुद्दों पर विचार करते हैं और एक तरीके से कोई नए ऑर्गेनाइजेशन बनानी है उसकी सहमति करना, ये सारे काम यहाँ पर इस विदेश मंत्रालय की परिषद के द्वारा करवाए जाते हैं। वित्त यानी कि फाइनेंस, देखिए OIC के जो सदस्यों द्वारा उनकी राष्ट्रीय आय के अनुपात में फाइनेंस किया जाता है, मतलब कि नेशनल जो इनकी इनकम होती है वो फाइनेंस करना होता है इस ऑर्गेनाइजेशन को। किसी सदस्य को मत देने का अधिकार तब निलंबित या सस्पेंड कर दिया जाता है जब उनका बकाया पिछले दो वर्षों के द्वारा उनके दिए गए उनके दिए गए जो कंट्रीब्यूशन है उसके बराबर पहुंच जाए या उससे अधिक हो जाए कि भैया तुमने उतना ही उधार ले लिया जितना तुमने दो सालों में हमें कंट्रीब्यूट किया था, तो भैया हम आपको वोट देने का अधिकार नहीं देते। लेकिन वोट देने का अधिकार तब भी मिल सकता है जब यहाँ पर जो इनकी जो सबसे टॉप बॉडी है विदेश मंत्रालयों विदेश मंत्रियों की परिषद यानी कि काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर, इनको लगे कि जो ये फेलियर हुआ है वो कहीं ना कहीं इनके कंट्रोल से बाहर था, तो यहाँ पर इनको अनुमति दे सकते हैं वोट देने की। और इस्लामिक शिखर सम्मेलन जो इस्लामिक समिट है, जो एक तरीके से इसमें राजाओं देश के प्रमुख देश के प्रमुखों द्वारा गठित है, जिनके पास संगठन से संबंधित सर्वोच्च अधिकार है। यह प्रत्येक तीन साल में होती है, जिसका काम क्या होता है, विचार विमर्श करना, जो पॉलिसी मेकिंग है, संगठन से संबंधित जो मुद्दे हैं उनका मार्गदर्शन करना और सदस्यों देशों के साथ संबंधित महत्वपूर्ण मुद्दों पर विचार करना, ये काम कर, किए जाते हैं। विदेश मंत्रियों की परिषद जो काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर, मैंने कहा ना सबसे बड़ी पावरफुल या कहें कि जो टॉप डिसीजन मेकिंग संस्था यही है। OIC की सामान्य नीतियों को कैसे लागू किया जाए यही काम करती है। ये चीजें हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ओके, अभी थोड़ी देर पहले हमने किया। और इसकी स्थायी समितियां हैं यानी स्टैंडिंग कमेटी। देखिए OIC के पास जो है वो सूचना एवं सांस्कृतिक मामलों, आर्थिक और वाणिज्यिक मामलों, वैज्ञानिक एवं तकनीकी पहल और यरूशलेम के लिए उनकी सहयोग के लिए यहाँ पर OIC के द्वारा स्थायी समितियां भी बनाई गई हैं, स्टैंडिंग कमिटीज भी बनाई गई हैं।
OIC की आलोचना की होती है। अब बात करते हैं, देखिए OIC ने अभी जैसे भारत के जो इसके सत्तावन देश हैं, इन्होंने क्या कहा कि भारत में जो बयान हुआ है, जो कंट्रोवर्शियल बयान हुआ है, हम उसके खिलाफ अपनी आवाज़ उठाते हैं और पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आकर भारत को माफ़ी मांगनी चाहिए। ये OIC के द्वारा बोली गई, ये बात बोली गई। इन्होंने कहा कि हम इस्लाम की सुरक्षा के लिए, हम मुसलमानों की सुरक्षा के लिए, लेकिन इनकी सुरक्षा या फिर कहीं इनकी इनकी आवाज़ पता नहीं तब कहाँ चली जाती है जब उइगर मुसलमानों के ऊपर चीन में, उइगर मुसलमानों के ऊपर चीन में जिस तरीके से प्रताड़ना की जाती है, जिस तरीके से उनको टॉर्चर किया जाता है, उनकी दाढ़ी रखने पर उनकी दाढ़ी को पकड़ पकड़ के काट दिया जाता है। अगर मस्जिद वहां पर चीन के अंदर मस्जिद बनाई जाती है तो मस्जिदों को तोड़कर एक पब्लिक प्लेस बना दिया जाता है। जो उइगर मुसलमान हैं उनके घरों में कैमरे लगवा दिए जाते हैं, उनको वहां पर अपना धर्म मानने के लिए बिल्कुल भी आज़ादी नहीं होती है, इनको पकड़ पकड़ कर डिटेंशन कैंप में डाल दिया जाता है। तब ये OIC दुबक के बैठ जाता है या फिर कहीं की चुप्पी साध लेता है बिल्कुल मुंह पे, तब इनकी चूं तक नहीं निकलती है। लेकिन भारत के मामले में ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर कहेंगे अपनी आवाज़ उठाने आ गए हैं। और यहाँ पर बात करें कि जो प्रिंस बिन सुल्तान है जो यहाँ पर चीन की यात्रा पे गए थे, तब इन्होंने उइगर मुसलमानों के जो डिटेंशन कैंप देखे थे, तब इन्होंने कहा था अरे आपने गलती की है तो आपको सजा तो भुगतनी पड़ेगी। ये किनको बोल रहे हैं? ये उइगर मुसलमानों को बोल रहे हैं कि गलती की है तो सजा भुगतनी पड़ेगी। और इवन हालात तो ऐसे हैं, अगर कोई भी उइगर मुसलमान जो है वो किसी भी मुस्लिम राष्ट्र के अंदर संरक्षण लेने या फिर कहेंगे कि वहां पर रहने के लिए जाते हैं, तो चीन का इतना खौफ है कि ये उइगर मुसलमानों को वापस लौटा देते हैं चीन में। अभी हाल ही में मिस्र में दो सौ, 200 जो उइगर मुसलमान थे उनको वापस लौटा दिया गया, जिसमें 40 मुसलमान जो उइगर मुसलमान उनका क्या हुआ कुछ नहीं पता, चीन ने उनके साथ क्या किया किसी को कुछ नहीं पता। लेकिन ये OIC तब चुप्पी साधे बैठा रहता है, तब इनकी चून ही निकलती है। लेकिन भारत के मामले में ये बड़े ही शेर बन के सामने आते हैं हमारे सामने, तो एक तरीके से इनका दोगलापन हमारे सामने यहाँ निकल के आता है। तो यहाँ पर क्या है, इसकी आलोचना क्यों हो रही है? देखिए आलोचना ये है मुस्लिम अल्पसंख्यकों के अधिकारों की प्राथमिकता। देखिए ये एक विंडो ड्रेसिंग के लिए एक आधार बन गया है, जो अपने अपने जो सदस्य हैं, जो सत्तावन जो देश हैं इसके, उनके मानवाधिकार, उनके ह्यूमन राइट्स की बात करने की बजाय ये फिलिस्तीन में, म्यांमार में, यहाँ पर जैसे जो मुस्लिम अल्पसंख्यक है उनके अधिकारों की बात करने में अधिक रुचि लेते हैं। भाई अपने देश के अंदर संभाल लो ना जो ह्यूमन राइट्स उल्लंघन हो रहा है उनके ऊपर, और ये ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं। अरे भाई इनके पास ह्यूमन राइट्स को सही करने के लिए कुछ यहाँ पर रिसोर्स ही नहीं है। इन्वेस्टिगेट ह्यूमन राइट्स वायलेशन, मतलब कि कैसे इन्वेस्टिगेट करें, इनके पास वो रिसोर्स ही नहीं है। इवन अपने जो इनके द्वारा कोई निर्णय दिया जाता है, जो ट्रीटीज होती हैं, उनको लागू करने के लिए इनके पास कोई पावर ही नहीं है, या फिर कोई रिसोर्स ही नहीं है, इनके पास उतनी पावर एंड रिसोर्स ही नहीं है। तो इससे ये पता चलता है कि एक तरीके से यहाँ पर इनके पास कितनी ज़्यादा कमी है अपने निर्णय को आगे लाने के लिए, उनको लागू करवाने के लिए।
कुरान के मूल्यों के आसपास केंद्रित है। ये संगठन देखिए उन्हीं पर मध्यस्थता करता है जिनमें दोनों देश तो एक तरीके से मुस्लिम होते हैं, लेकिन बावजूद इसके पता नहीं क्यों भारत के अंदर ये फिर भी अपनी आवाज़ उठाता रहता है, बोलता रहता है कि अभी कश्मीर को लेकर तो ह्यूमन राइट्स की बात कर लेगा, लेकिन जो चीन है उसमें कोई भी ह्यूमन राइट्स इनका पता नहीं कहाँ चला जाता है। और यहाँ पर एक तरीके से सहकारी उद्यम स्थापित करने में विफल। देखिए जो दो इसके अंदर ऑब्वियसली ऐसी कंट्रीज, पावरफुल कंट्रीज भी हैं जिनके पास पैसा ज़्यादा है और ऐसी कंट्रीज भी हैं जिनके पास पैसा कम है लेकिन लेबर पावर ज़्यादा है, तो उनके बीच में सहयोग करने में ये बुरी तरह से असफल रहा है। उनके अंदर बीच में कोई कनेक्टिविटी बनाए तो इसके अंदर बिल्कुल ये फेल हो गया है। और यह संगठन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति या आर्थिक सहयोग के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण अभिकर्ता के रूप में विकसित नहीं हो सका है कि भाई एक तरीके से सही ढंग से इंटरनेशनल पॉलिटिक्स ये अपना सके, उनके ऊपर अपना सहयोग कर सके, तो ऐसा बिल्कुल भी इसने सही ढंग से काम नहीं किया है। OIC के साथ भारत के संबंध की बात करते हैं। देखिए 1969 में जो इसकी स्थापना हुई थी तो भारत को एक तरीके से इसको भारत को इनवाइट किया गया था, लेकिन पाकिस्तान के इशारे पर वहां पर भारत को एक अपमानजनक तरीके से बाहर कर दिया गया था। और भारत कई कारणों से इस OIC दूर भी रह रहा है। रीजन ये कि एक तो एक धार्मिक संगठन है, तो भारत किसी भी धार्मिक संगठन में शामिल नहीं होना चाहता, क्योंकि हुआ तो आने वाले टाइम में जितने भी जो देश हैं वो भारत के ऊपर ऑब्वियसली प्रेशर बनाएंगे, खासकर इस कश्मीर के मामले पर। और भारत ने कहा है कि भैया कश्मीर भारत का इंटरनल इशू है और कोई भी बोल नहीं जाएगा। OIC जो OIC बोला था कि OIC में जो भी है, OIC जो है वो कश्मीर के खिलाफ बोलेगा नहीं, क्योंकि भारत का इंटरनल इशू है और कैसे संभालेगा वो भारत खुद देख लेगा अपना। तो वर्ष 2018 में विदेश मंत्रियों के शिखर सम्मेलन में 45वें सत्र में मेजबान बांग्लादेश ने सुझाव दिया था कि भारत को एटलीस्ट जहां पर दुनिया के 10% से अधिक मुसलमान रहते हैं एक तरीके से उसको ऑब्जर्वर का दर्जा तो दिया जाए, लेकिन पाकिस्तान ये अपना बेटा जो है वो मानेगा ही नहीं, पता नहीं है बाप को कब तक आंख दिखाता रहेगा। क्या टेंशन ना लो, इसका भी इलाज कर देंगे धीरे आने वाले टाइम में। तो पाकिस्तान ने विरोध किया और ये प्रस्ताव जो है वो पास नहीं हो पाया। संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब जैसे शक्तिशाली देश के साथ भारत के काफ़ी अच्छे संबंध है। मैंने एक वीडियो भी बनाई थी कि क्यों भारत ने इतना जल्दी एक्शन लिया दो जो यहाँ पर जो BJP के जो कार्यकर्ता थे उनके खिलाफ। रीज़न ये था कि वहाँ पर कैसे हमारे ट्रेड और ऑयल एंड गैस, रेमिटेंसीज और भारत के जो यहाँ पर लोग काम कर रहे हैं उन सब चीज़ों को हमने ध्यान में रखा देखा था। और इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखी है, तो जाकर आप देख भी सकते हैं। और यहाँ पर इनके साथ हमारी जैसे घनिष्ठ संबंध बनाने के बाद भारत समूह के किसी भी बयान पर भरोसा करने के लिए आश्वस्त है। भारत ने लगातार इस बात को रेखांकित किया है, देखिए जम्मू कश्मीर भारत का एक अभिन्न अंग है और ये भारत का एक आंतरिक मामला मामला है और इस मुद्दे पर OIC का कोई अधिकार नहीं है वो यहाँ पर कुछ बोले। 2019 में OIC के विदेश मंत्रालय की बैठक में गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में अपनी पहली उपस्थिति दर्ज की थी भारत ने, और ये एक तरीके से कूटनीतिक जीती थी भारत की, क्योंकि उस वक्त जो था भारत और पाकिस्तान के बीच में जो पुलवामा हमले को लेकर जैसे तनाव बढ़ा हुआ था, लेकिन बावजूद इसके भारत को यहाँ पर गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में आमंत्रित किया गया था। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को OIC का ये जो पूरा संगठन है वो समझ में आ गया होगा, क्यों ये न्यूज़ में था, क्यों इसका एक दोगलापन हमारे सामने आता है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो चैनल को शेयर कर सकते हैं और साथ ही साथ वीडियो को भी शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.